सो हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका Pyare Gamer और आज के इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। सो गाइस, आज हम unboxing करने वाले हैं infinix gt 10 Pro की। बहुत सारे बंदे मुझे infinix gt 10 Pro को रिकमेंड किए हैं परचेस करने के लिए एंड उसमें गेमिंग रिव्यू करने के लिए। सो गाइस, सो आज हम करने वाले हैं infinix gt 10 Pro की unboxing एंड करेंगे इसमें gaming test. फ़ोन के सभी फीचर्स के बारे में बताऊँगा क्योंकि ये फ़ोन गेमर्स के लिए ख़ास तौर पर डिज़ाइन किया गया है एंड बहुत कुछ स्पेशल फीचर्स है इस फ़ोन में। सो सभी के बारे में बताएंगे। बॉक्स को ओपन करते ही हमें देखने के लिए मिलता है कुछ स्टिकर्स, गाइड मैनुअल एंड यहाँ पर एक स्क्रीन गार्ड भी है। सो इसको रखते हैं साइड में। फ़ोन है हमारे पास infinix gt 10 Pro, इसको इस रैप से बाहर निकालते हैं। अब देख सकते हो इसका ग्लॉसी लुक बिल्कुल लगता है अलग ही, मतलब अलग ही डिज़ाइन किया गया है। देखो ऊपर के साइड में ट्रिपल कैमरा सेटअप है एंड बैक साइड में ऐसा लगता है ट्रांसपेरेंट है, लेकिन ट्रांसपेरेंट नहीं, इसको डिज़ाइन ही ऐसा किया गया है। एंड काफ़ी सारे डिज़ाइन है, अलग-अलग लाइट में कुछ अलग-अलग कलर्स की यहाँ पर लाइट दिखती है जो कि बारीक बारीक लाइन है वो, एंड काफ़ी ज़्यादा शानदार है। फ़ोन हाथ में पकड़ने में काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम लगता है। एंड अब बात करते हैं बोर्ड्स एंड बटन्स की। फ़ोन के ऊपर साइड में एक स्पीकर है, माइक्रोफोन है। फ़ोन के राइट साइड में वॉल्यूम रॉकर है एंड पावर बटन भी है। फिंगरप्रिंट सेंसर है guys in display. And phone के नीचे साइड में स्पीकर है, चार्जिंग पोर्ट है, माइक्रोफोन है एंड भाई 3.9 एम एम जैक भी है। काफ़ी ज़्यादा शानदार। फ़ोन के लेफ्ट साइड में यहाँ पर सिम ट्रे ग्रिल देखने के लिए मिल जाएगा, तो चलो इसको भी यहाँ पर निकाल के देखेंगे। फ़ोन के ओएस एंड प्रोसेसर परफॉर्मेंस की बात करें सो इस फ़ोन में XOS देखने के लिए मिलता है V thirteen and Android version thirteen के ऊपर ये बेस्ड है। एंड इस फ़ोन में जो सीपीयू लगा है, मतलब कि जो प्रोसेसर लगा हुआ है डायमेंसिटी 8050 का है, मतलब कि अच्छा खासा प्रोसेसर है। एंड फ्रंट में 32 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा है, बैक साइड में 108 मेगापिक्सल का रेयर कैमरा है, एट जी बी रैम है, एक सौ अट्ठाईस जी बी इंटरनल स्टोरेज है। एंड इसी एट जी बी को और भी एट जी बी तक एक्सपेंड कर सकते हैं। पाँच हज़ार एम एच की बैटरी है, फोर्टी फाइव वाट का इसमें फास्ट चार्जर आता है इन द बॉक्स. साउंड की बात करें तो साउंड काफ़ी ज़्यादा लाउड है क्योंकि इसमें डुअल स्टोरेज स्पीकर है। एंड इस फ़ोन में वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट है एंड वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ के रिफ्रेश रेट में फ़ोन काफ़ी ज़्यादा स्मूथ चलता है। यदि गेमिंग करते हैं तो भी एंड कोई फिल्म देखते हैं, मल्टीमीडिया या कंटेंट देखते हैं तो भी बहुत स्मूथ चलता है। इस फ़ोन में डुअल स्टूडियो स्पीकर है, एक स्पीकर फ़ोन के ऊपर साइड में है एंड एक स्पीकर फ़ोन के नीचे साइड में भी है। एंड इस फ़ोन के बॉक्स को कुछ इस प्रकार से डिज़ाइन किया है जिसको फ़ोन में ऐसा रख के इसको डीजे की तरह इसको यूज़ कर सकते हैं। तो चलो देखते हैं किस प्रकार से लाउड साउंड करता है या नहीं करता।
मुझे तो काफ़ी ज़्यादा लाउड लगा। आप कमेंट करके ये बताओ कि आपको इस फ़ोन का स्पीकर कैसे लगा, मज़ा आया कि नहीं। कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर कर देना एंड वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक भी कर देना। एंड बात करें इस फ़ोन के डिस्प्ले की, सो डिस्प्ले तो काफ़ी बड़ी है। सो इस फ़ोन में 6.67 इंचज़ की full H D plus AMOLED display लगा है। वन बिलियंस कलर है भाई इसके अंदर। 120 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट है, 900 की पीक ब्राइटनेस है। यदि थोड़ा और बढ़ा देते ना पीक ब्राइटनेस को तो बहुत ज़्यादा किलर डिस्प्ले हो जाती, लेकिन जो कलर्स हैं, सेचुरेशन है, काफ़ी ज़्यादा मेंटेन करके रखा है एंड डिस्प्ले की क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा हद तक अच्छी है। यूट्यूब वीडियो रेजोल्यूशन की बात करूँ सो इसमें four K sixty F P S H D R का सपोर्ट है and H D R four K sixty F P S में जो वीडियो की क्वालिटी है काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज़ हो जाती है। पीक ब्राइटनेस थोड़ी सी मुझे कम लगी है, लेकिन गाइस यहाँ पर आप वीडियो की क्वालिटी देख सकते हो। बात करूँ बेजल्स की तो चारों साइड से एक से बेजल्स हैं एंड ऊपर के साइड में पंच होल है। पंच होल में 32 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा है। देखते हैं कैमरा को। कनेक्टिविटी की बात करते हैं तो 5G phone है एंड वाईफाई 6 भी है, ब्लूटूथ 5.3 भी है, डुअल 4G VoLTE and NFC का भी सपोर्ट मिल जाता है। बात करें इस फ़ोन के कैमरा की, सो गाइस मेन कैमरा 108 मेगापिक्सल का है एंड 2 मेगापिक्सल का मैक्रो कैमरा है एंड 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर है एंड सेल्फी की साइड में 32 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा है। सो देखते हैं वीडियो रेजोल्यूशन में 4K में 30 F P S back side में एंड 2K में 30 F P S front side में है। ये एक gaming phone है एंड gaming phone में कैमरा जो रहते हैं उतने अच्छे नहीं रहते, लेकिन यहाँ पर इसमें इतना अच्छा दिया है, रेजोल्यूशन भी दिया है एंड काफ़ी सारे मोड्स भी हैं। फिल्म हो गया, वीडियो मोड हो गया, एआई कैमरा है, ब्यूटी मोड है, पोर्ट्रेट मोड है एंड काफ़ी सारे मोड है जिसकी सहायता से अच्छे अच्छे यहाँ पर फ़ोटोज़ हम क्लिक कर सकते हैं। एक दो सैंपल देखते हैं। सो ये रहा यहाँ पर पोर्ट्रेट की फ़ोटो है। सो देख सकते हो बैक साइड में क्या ही ब्लर किया है, फ्रंट साइड में अच्छा खासा यहाँ पर फोकस किया है एंड ये दोनों नॉर्मल फोटोज़ हैं। फोटो अच्छा खासा यहाँ पर आ जाता है, उतना भी बेकार नहीं है। सो गाइस अब बारी आती है gaming test की। सो अब हम करने वाले हैं इस फ़ोन में gaming test. Free fire PUBG खेलेंगे हम एंड काफ़ी सारे गेम और ट्राई करेंगे। सो इसमें भी ये game turbo देखने के लिए मिलते हैं जिसके भी काफ़ी सारे फीचर्स हैं। चलो मैं आपको दिखाता हूँ। लेफ्ट स्लाइड करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हो काफ़ी सारे ऑप्शंस एंड फीचर्स निकल के आए हैं जो कि गेम प्ले में काफ़ी ज़्यादा इम्प्रूव करेंगे। परफॉर्मेंस में पावर सेविंग मोड है एंड बैलेंस है। उसके बाद यहाँ पर एक है परफॉर्मेंस मोड। सो ये वाले में काफ़ी इन्हेंस कर देता है जो कि सीपीयू एंड जीपीयू दोनों। एंड ये लॉक स्क्रीन का है, कुछ इस प्रकार का हो जाता है। एंड नीचे में आप देख सकते हो काफ़ी सारा है, मतलब काफ़ी सारे और फीचर्स हैं। बाईपास चार्जिंग भी है एंड और भी ऐसे ऐसे फीचर्स हैं।
जिसको ऑन ऑफ करने से काफ़ी इन्हेंस गेमिंग हो जाती है। एंड इसमें एक और जो कि मुझे सबसे अच्छा लगता है वो मैजिक बटन है। मैजिक बटन को हम यहाँ पर इनेबल कर लेते हैं एंड इनेबल करने के बाद इसको प्रेस एंड होल्ड करके रखेंगे एंड ड्रैग कर देंगे एंड जहाँ भी आपको रखना है उस जगह उसको ड्रॉप कर देंगे, डन कर देंगे। उसके बाद जो वॉल्यूम रॉकर्स है ना उसमें क्लिक करेंगे सो ऑटोमेटिक ये जो वॉल्यूम रॉकर है वो ट्रिगर की तरह काम करेगी एंड ट्रिगर की तरह काम करेगी। सो अच्छा खासा यहाँ पर हमें एडवांस की मिल जाती है। सो ये गेम प्ले में काफ़ी ज़्यादा इम्प्रूव कर देता है एंड बहुत सारे ऐसे मोड है जो कि आपको पर्सनली काफ़ी ज़्यादा पसंद आएंगे। बात करूँ इसकी free fire की गेमिंग एक्सपीरियंस की, सो free fire तो यार कोई भी फ़ोन में अच्छा तरीके से चल जाता है, लेकिन थोड़ा अच्छा डिवाइस रहता है तो और भी अच्छा चलता है। सो इस फ़ोन में हद तक अच्छा चल रहा था, मतलब कि बहुत ज़्यादा ख़तरनाक सा गेमिंग नहीं हो रही थी, मतलब कि ऐसा कि फ़ोन लैग ही ना करे या एक भी फ्रेम ड्रॉप ना हो, ऐसा नहीं है। यदि फ़ोन हीट हो रहा था या काफ़ी देर तक हम गेमिंग कर रहे थे तो बाद में फ्रेम ड्रॉप एंड थोड़े बहुत लैग भी देखने के लिए मिले थे। सो इसमें मैं एक बोलूँगा कि उतना ज़्यादा हार्ड लेवल की गेमिंग नहीं कर सकती, मतलब कि हाई लेवल की गेमिंग एंड जो मीडियम लेवल की गेमिंग है एंड उसके बीच में जो गेमिंग आती है उस तरह की इसमें हम गेमिंग कर सकते हैं। बहुत ख़तरनाक नहीं या बहुत घटिया भी नहीं, हम मीडियम गेमिंग कर सकते हैं। एंड पर्सनली ये गेमर्स के लिए डिज़ाइन किया है। सो गाइस इतने कम प्राइस में जो बीस हज़ार के अंदर में ऐसे फ़ोन आते हैं उनमें उतना अच्छा गेमिंग नहीं हो सकता, लेकिन फिर भी इसमें अच्छा खासा प्रोसेसर है। प्रोसेसर के हिसाब से परफॉर्मेंस है। मीडियाटेक डायमेंसिटी के जो प्रोसेसर रहते हैं उतने ज़्यादा तगड़े नहीं थे। यदि इसी की जगह यदि स्नैपड्रैगन का एट सीरीज़ का कोई प्रोसेसर रहता तो वो और भी ज़्यादा बेस्ट परफॉर्म करता एंड इससे दस मतलब कि दो गुना अच्छी परफॉर्मेंस आपको देता। फिर हमने यहाँ पर स्टार्ट किए B G M I. So graphics की बात करूँ सो इसमें अल्ट्रा एच डी आर का ऑप्शन इनेबल नहीं हो रहा था। एच डी आर में अल्ट्रा सेट करके एंड जो स्मूथ है उसको हम 90 एफ पी एस में सेट करके गेमिंग कर सकते थे। 90 एफ पी एस का सपोर्ट है स्मूथ में, अच्छा लगा। लेकिन यहाँ पर अल्ट्रा एच डी आर का ऑप्शन रहता तो और भी इन्हेंस ग्राफिक्स रहती एंड अच्छा गेम प्ले हो सकता था। चलो यहाँ पर एक बार देखते हैं अरेना खेल के। एंड स्मूथ 90 एफ पी एस में मैंने इसमें गेमिंग किया। सो एक्चुअली में भाई मुझे ख़तरनाक से एक्सपीरियंस आ रहे थे एंड एफ पी एस अच्छा खासा आ रहा था, गेम प्ले बहुत ज़्यादा स्मूथ हो रहा था। मुझे तो पता भी नहीं था भाई इसमें इतनी अच्छी गेमिंग भी हो सकती है, मतलब कि स्मूथ 90 एफ पी एस की बात कर रहा हूँ, ठीक है। नहीं तो किसी में 90 एफ पी एस का सपोर्ट दे तो देता है लेकिन उतना अच्छा हो नहीं पाता गेमिंग। एंड मैंने हीटिंग इशू भी देखा, सो यहाँ पर बयालीस तिरालीस पहुँच जा रहा था और जो कि काफ़ी ज़्यादा है। चालीस ठीक है, इकतालीस भी ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा इकतालीस। उसके बाद यहाँ पर बयालीस एंड तिरालीस चौवालीस, फिर ये खतरा है, मतलब कि काफ़ी हीट हो रहा था फ़ोन। काफ़ी देर तक इसमें मैं गेमिंग किया तब की बात बता रहा हूँ, लेकिन तब भी स्मूथ गेम प्ले चल रहा था।
फिर मैंने ग्राफिक्स चेंज किया एंड ग्राफिक्स चेंज करने के बाद मतलब कि एच डी आर में किया और एच डी आर में अल्ट्रा। सो उसके बाद काफ़ी फ्रेम ड्रॉप देखने के लिए मिला मुझे एंड उतना स्मूथ भी नहीं चल रहा था। मतलब कि हाई ग्राफिक में मैं यदि मैं गेमिंग करूँ इसमें तो उतनी अच्छी गेमिंग तो नहीं हो पाएगी, जैसे कि आप देख सकते हो काफ़ी फ्रेम ड्रॉप हो रहे हैं, एफ पी एस उतने अच्छे नहीं मिल रहे हैं मुझे। सो इस फ़ोन में स्मूथ में 90 एफ पी एस में गेमिंग करें सो अच्छा खासा एक्सपीरियंस आएगा एंड वही ग्राफिक्स चेंज करके खेलेंगे सो आपको थोड़ा बहुत फ्रेम ड्रॉप एंड थोड़ा बहुत लैग भी देखने के लिए मिलेगा जब फ़ोन ज़्यादा हीट हो जाएगा तब, ठीक है। एंड इस फ़ोन में जो एक्स अरेना है उसके भी अलग अलग फीचर्स हैं, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो जो परफॉर्मेंस है उसको काफ़ी हद तक इंक्रीज़ कर देता है। यहाँ पर काफ़ी सारे ऑप्शंस हैं, जैसे कि, अ, डू नॉट डिस्टर्ब मोड है एंड ऐसे ऐसे फीचर्स जो कि काफ़ी हेल्पफुल रहते हैं game turbo में एंड गेमिंग एक्सपीरियंस को और भी ज़्यादा अच्छा बना देते हैं। सो कुछ इस प्रकार का इस फ़ोन का एक्सपीरियंस रहा मेरा, मज़ा आ गया इसमें गेमिंग करने में। हमने काफ़ी सारे फीचर्स को देखे इस फ़ोन के। सो यदि आपको वीडियो पसंद आती है तो यार प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब करके बाजू वाले बेल को पर सेट कर डालना। आपके लिए बहुत सारी unboxing की वीडियो एंड गेमिंग से रिलेटेड बहुत सारा कुछ लेके आते रहता हूँ, comparison video, unboxing video and जो गेमिंग गैजेट्स हैं वो। तो लाइक से सब्सक्राइब, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इंटरेस्टिंग वीडियो में। आज के लिए बस नहीं, बाय बाय।